हेलो दोस्तों, welcome to P W only I A S. Date है आज की सात जुलाई दो हज़ार तेईस एंड आप सभी का स्वागत है आज के prelim booster news discussion के अंदर। आप यहाँ पर आज की न्यूज़ पर देख सकते हो, कुछ डेफिनेटली कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हम आज के लेक्चर के अंदर कवर करने वाले हैं, ठीक है। उससे पहले एक छोटे से इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। आप में से कुछ लोग पूछ रहे थे कि सर आखिर पीडीएफ नहीं मिल रही प्रीलिम बूस्टर की। देखो, या तो आप लोग लेक्चर पूरा नहीं देख रहे, in the end of the lecture मैं आपको बता रहा था कि P W only S official ये पर्टिकुलर Telegram Channel के ऊपर आपको इसकी पीडीएफ मिल रही है, ठीक है ना। डेली अपडेट होती है, तो जिन्होंने ये Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया प्लीज़ इसको ज्वाइन कर लीजिए। साथ में ही कुछ हिंदी माध्यम के हमेशा छात्रों का एक कंसर्न रहता था कि सर हमें कंटेंट नहीं मिल रहा, तो डेफिनेटली सुमित सर ने उस पर्टिकुलर चीज़ को भी एड्रेस कर दिया है। तो हिंदी माध्यम वाले जितने भी नोट्स हो सकते हैं, ठीक है, वो सारे हमारी टीम यहाँ पे प्रोवाइड कर रही है। अब ये नोट्स भी ना आपको यहीं मिलेंगे P W only S official Telegram channel के ऊपर। तो यहाँ पर जैसे फॉर एग्जांपल मैं कल का ही आपको दिखाता हूँ, जैसे OnlyIAS का जो <clears throat> विश्व इतिहास है, बेसिकली वर्ल्ड हिस्ट्री की बात हो रही है, उसी तरह से मॉडर्न इंडिया की बात हो रही है, मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है ना, वो भी आपको यहाँ पे हिंदी माध्यम के अंदर आपको इसका पूरा कंटेंट यहाँ पे मिल जाएगा, जो प्रहार मैगजीन है। तो मेक श्योर इस चैनल को ज्वाइन कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है इसके अंदर, ये आप यूज़ कर सकते हो। तो हिंदी मीडियम का I think जो भी कंसर्न्स थे वो एड्रेस हो गए होंगे। साथ में ही इसके अलावा अगर आप नोटिस करो तो जो I D M P programme है ना हमारा, वो सेम प्रोग्राम हमारा हिंदी में भी अब लॉन्च हो चुका है। तो सत्रह जुलाई से मुखर्जी नगर के अंदर आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर इंटीग्रेटेड मैनर के अंदर आप डेली एमसीक्यूज और मेन आंसर राइटिंग प्रोग्राम ये हमारा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप नोटिस करोगे आपको एक सौ अड़सठ प्रीलिम्स टेस्ट हो गया, एक सौ इकहत्तर मेंस टेस्ट हो गया, संपूर्ण सी सेट कवरेज हो गया। उसके अलावा आपका बहुत सारे और सेशंस भी यार और और चीज़ें भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो डेफिनेटली आप हमारे जो P W only S dot com है इस वेबसाइट पे जाके इसके अंदर एनरोल कर सकते हैं। कुछ भी डाउट्स हैं तो हमें इन नंबर्स पे भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए अब मूव करते हैं हमारी डिस्कशन की तरफ। हमारा पहला टॉपिक है C M V and T O M V mosaic virus. अब इसको समझते हैं। देखो, टमाटर के बारे में तो आजकल चर्चा चल ही रही है, ठीक है। मैंने भी कल रात ही टमाटर खरीदे तो एक सौ चालीस रुपये किलो थे दिल्ली के अंदर, ठीक है। तो this is the price अभी चल रहा है। इसके पीछे का एक मेजर कारण कहीं ना कहीं, बहुत सारे कारण है वैसे तो सप्लाई एंड डिमांड का, पर एक मेजर कारण उसके पीछे के वायरस, मतलब क्रॉप को लगना, क्रॉप का खराब होना भी यहाँ पर हमें देखने को मिला है। अब समझने की कोशिश करते हैं, स्पेशली अगर मैं बात करूँ ना तो महाराष्ट्र के अंदर एक C M V cucumber mosaic virus और कर्नाटका के अंदर टोमेटो Mosaic वायरस हमें देखने को मिला है। अब इनको समझना जरूरी है। देखो, नाम से लगेगा ना कि C M V sir T O M V ये सेम है, मतलब कि नाम इनका सेम सा लग रहा है, ठीक है ना, और इफेक्ट भी कहीं ना कहीं टमाटर को ही कर रहे हैं, तो क्या ये सेम है? The answer is no. दरअसल में ये दोनों अलग अलग वायरल फैमिलीज को बिलोंग करते हैं और इन दोनों के फैलने का जो तरीका है वो भी अलग है। सर वो कैसे, मैं आपको समझाता हूँ। अगर मैं बात करता हूँ ना टी ओ एम वी की, जो मैं मैंने बताया क्या, टमाटो Mosaic वायरस, ये दरअसल में बिलोंग करता है विर्गा विर्डे फैमिली को, ठीक है ना, और ये काफी क्लोजली रिलेटेड है टोबैको Mosaic वायरस के साथ, ठीक है। सर किस किस को इसके अंदर जो बेसिकली आप नोटिस करना वायरस है तो कोई ना कोई होस्ट तो होगा इसका, तो इसके होस्ट क्या क्या हो सकते हैं? टमाटर हो सकता है, टोबैको हो सकता है, आपकी जो काली मिर्च हो सकती है वो हो गया, और इसी तरह से कुछ ऑर्नामेंटल प्लांट्स। ऑर्नामेंटल प्लांट्स का मतलब जो कुछ आप प्लांट्स उगाते हो थोड़ा देखने के पर्पसेस के लिए, मतलब देखने में वो अच्छे लगते हैं, डेकोरेशन पर्पसेस के लिए आप उनको यूज कर सकते हो। तो ये सारे आते हैं ToMV के अंदर। CMV जो मैंने बताया क्या, कुकुम्बर Mosaic वायरस, ये क्या है? ये दरअसल में ना अलग अलग चीजों के अंदर देखने को मिलेगा आपको। कुकुम्बर के अंदर भी देखने को मिल जाएगा, मेलन हो गया, आपका एग प्लांट, एग प्लांट मतलब आपका बैंगन हो गया, टमाटर हो गया, आपका गाजर हो गया, आपका जो सलाद पत्ता हो गया, और एक तरह से जो कुकरबिट्स होते हैं, कुकरबिट्स मतलब जो आपके अलग अलग नहीं होते, जो ये तोरी हो गया, आपका घिया, आपका कद्दू, ये अलग अलग चीजों के अंदर देखने को मिलता है। तो आप लोग सोच रहे होंगे सर फिर इसका नाम कुकुम्बर क्यों रख दिया जब इतनी सारी चीजों के अंदर इसका होस्ट पूल होता है। देखो दरअसल में ना नाइनटीन थर्टी फोर के अंदर ये जो वायरस था ये पहली बार कुकुम्बर के अंदर देखा गया था, तो तब से इसका नाम CMV ही है। अब ये तो फर्क पता लग गया कि हाँ वायरस अलग अलग फैमिलीज के हैं, तो इसलिए हमें चलो बात समझ आ गया। पर ये फैलते कैसे हैं सर? देखो वहां पर भी तरीका अलग अलग है, ToMV का भी और CMV का भी। जब मैं बात करता हूँ ToMV की, तो यहाँ पर समझना कि ये जो फैलता है ना दरअसल में ये वर्कर्स के थ्रू ज्यादा फैलता है। जो लोग आप नोटिस करते हो ना कि कुछ लोग काम करते हैं इसके अंदर, अब जो खेत जो काम करते हैं, जो लोग सैनिट जो नर्सरी के वर्कर्स हैं, कई बार हो सकता है कि वो अपने हाथों को अच्छे से सैनिटाइज ना करते हों, ठीक है ना, जब वो खेत में जाते हों तो सैनिटाइज ना करते हों, इस वजह से क्या होता है कि वो इन्फेक्टेड सीड्स के थ्रू, इनके हाथों के थ्रू कहीं ना कहीं ये फैल जाता है, जो टमा, टमाटो Mosaic वायरस की बात कर रहा हूँ। वेरस जब मैं बात करता हूँ कुकुम्बर Mosaic वायरस की, यहाँ पर ना ह्यूमन टच से फैलता है पर बहुत ही कम फैलता है, ठीक है ना। यहाँ पर एक मेजर रीजन था ToMV के अंदर, वो मेजर रीजन था। CMV के अंदर उतना बड़ा रीजन नहीं है। CMV के अंदर क्या होता है, आपके एफिड्स होते हैं। एफिड्स का मतलब आपके जो कीड़े होते हैं, आपके अलग अलग तरह के इंसेक्ट जो पेस्ट होते हैं, कहीं ना कहीं वो फैलाते हैं कुकुम्बर Mosaic वायरस को। अब होता क्या है, अगर मान लो किसी जगह पे बारिश अच्छी खासी होती है और ह्यूमिडिटी भी अच्छी खासी होती है, बेसिकली टेम्परेचर भी साथ में ज्यादा होता है, तब ये कीड़े अच्छे से मतलब उस पर्टिकुलर क्रॉप को इन्फेक्ट कर देते हैं। Getting the point. तो इस तरह से आपको दोनों के बीच में ToMV और CMV के बीच में I hope आपको फर्क पता लग गया होगा। अब जैसे इस तरह से आपने नोटिस किया होगा ना, ये टमाटर देख देख ले हो कि कैसा दिख रहा है, ये दरअसल में और कुछ नहीं, इसी को Mosaic पैटर्न बोलते हैं। तो जो बात हो रही थी ना Mosaic की, Mosaic का मतलब और कुछ नहीं होता। आप लोगों ने अपने मोबाइल फोन्स के अंदर भी ना Mosaic वर्ड सुना होगा, Mosaic थीम्स होती हैं जिसमें अलग अलग तरह के रंग बिरंगे से पैटर्न्स होते हैं। तो ये देखो टमाटर के ऊपर इस तरह से पीला हो गया और बाकी बाकी चीजें हमें देखने को मिल जाती हैं। तो ये सारे इश्यूज हमें देखने को मिलते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर इसको प्रिवेंट कैसे करें, क्योंकि टमाटर इतना महंगा हो गया है, इसकी सप्लाई की कमी चल रही है, तो कैसे कर सकते हैं वायरस को प्रिवेंट। देखो आपने इसके रीजंस पढ़े अभी, ठीक है, कि कैसे फैलता है। आपने नोटिस किया ना कहीं ना कहीं सैनिटरी वर्कर्स, सॉरी जो नर्सरी वर्कर्स है उनके थ्रू फैल रहा है।
ठीक है, जो टी एम एम वी की बात कर रहा हूँ, अगर उनका अच्छे से सैनिटाइजेशन हो, अगर वो खेती के अंदर जाने से, अगर वो खेत के अंदर जाने से पहले अपने आप को अच्छे से सैनिटाइज करें, तो वो चीज़ें हो सकती हैं। फिर हमने देखा कीड़े मकोड़े से फैलता है, तो ये इनके रिगार्डिंग अगर हमारे पास कुछ ना कुछ इंसेक्टिसाइड्स हों, उनको जल्दी से जल्दी हम स्प्रे करें, तो ये सारी चीज़ों से हम कर सकते हैं। बायो सेफ्टी के अगर हम स्टैंडर्ड्स को फॉलो करें, ठीक है ना, वीड्स को हम क्लियर करते रहें, तो ये सारे तरीके हो सकते हैं जिसके बेसिस के ऊपर हम इन वायरस को रोक सकते हैं। I hope दोनों के दोनों वायरस आपको अच्छे से समझ आगे होंगे। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is smart bandage. देखो बैंडेज तो हम सभी कभी ना कभी जब मान लो कुछ हमारे यहाँ पे इंजरी होती है, हम लोग बैंडेज का यूज़ करते हैं, बिल्कुल सही बात है। अब उसके आगे वर्ड यूज़ कर दिया स्मार्ट, और जब भी कभी स्मार्ट आता है, let's say smart T V की बात कर लो या किसी भी चीज़ की, स्मार्टफोन आपका होता है, तो कुछ उसमें टेक्नोलॉजी डाल दी जाती है। अब बिल्कुल यहाँ पर भी ये सेम ही चीज़ है। इस तरह से मान लो आपकी ये बैंडेज है, ये बैंडेज के देखो अंदर कितनी सारी चीज़ें हैं। अब इसके थ्रू क्या होगा ना, आपका जो जख्म है इसके नीचे, उसके अंदर क्या टेम्परेचर है, क्या उसका पी एच लेवल, जो एसिडिटी वगैरह का क्या लेवल है, वहाँ कितना मॉइस्चर है, कितना ऑक्सीजन वहाँ पे जा रहा है, कितना नहीं जा रहा, तो ये सारी चीज़ें आप कहीं ना कहीं बाहर से ही ट्रैक कर पाओगे। ये और कुछ नहीं इसके अंदर लगा हुआ, बल्कि सेंसर ही लगे हुए हैं। तो सेंसर ये सारी चीज़ें आपको बताते रहेंगे डेटा। अब इस डेटा के बेसिस के ऊपर होगा पता क्या, आपको पता लग जाएगा कि जख्म भर गया या नहीं भरा, जख्म किस लेवल के ऊपर है आज के टाइम के ऊपर। अदरवाइज मान लो अगर एक डॉक्टर को देखना हो कि जख्म की हालत क्या है इसके नीचे, तो क्या करना पड़ेगा डॉक्टर को, ये बैंडेज को हटाना पड़ेगा, फिर हटाकर देखना पड़ेगा कि ओहो अभी तो जख्म बचा हुआ है, तो फिर उसको वापस से लगानी पड़ेगी। ऐसा करने के अंदर एक तो देखो पहले तो ये लगाना और हटाना वाला प्रोसेस है, ऊपर से साथ में नोटिस करो जब आप इस तरह से बैंडेज को लगाते हो, उसको हटाते हो, तो कहीं ना कहीं ना वहाँ पे बैक्टीरिया की वजह से कुछ कंटेमिनेशन हो सकता है, ठीक है ना, और उसकी वजह से आपका जो जख्म है मतलब जब खुलेगा कहीं ना कहीं उससे इन्फेक्शन बढ़ सकती है, तो आपको हॉस्पिटल हो सकता है बार बार जाना पड़े। तो ये जो सारे इश्यूज है ना, ये Smart Bandage खत्म कर देगा, क्योंकि आपने एक बार वो लगा दिया बैंडेज को, उसके बाद आपको निकालने की जरूरत ही नहीं, आपको इन सेंसर्स की मदद से पता लगता रहेगा कि भैया जख्म भरा है या नहीं भरा। तो इस तरह की चीज़ें हैं। तो Smart Bandage डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है जो हमारे जो किसी भी पर्सन को बेसिकली मैं बताऊं तो उनको हेल्प करेगी अपने जख्म को अच्छे से भरने के लिए, ठीक है ना। तो थोड़ा देख लेते हैं सर यहाँ पे क्या है। इसके अंदर आपको बायोसेंसर्स देखने को मिल जाएंगे, आपको हाइड्रोजेल्स देखने को मिल जाएंगे, signal processing and wireless communication हो पाएगा। तो इस तरह से ना अपनी ऐप के थ्रू ये डेटा, ये जो डॉक्टर है ना उसको ऐप में पता लगता रहेगा कि अच्छा ये सारी चीजें जो मैं बात कर रहा था ना, मॉइस्चर, टेम्परेचर, पी एच level, ये आपको एप्लीकेशन के अंदर पता लगता रहेगा एंड अकॉर्डिंगली चीज वर्क कर जाएगी। तो काफी अच्छी यहाँ पे टेक्निक है। तो इसी तरह से इसके रिगार्डिंग स्टडीज आई हैं जिन्होंने इसको काफी अच्छा माना है। ये बिल्कुल छोटी सी बैंडेज है, जैसे आपकी एक अंगूठे जितनी नहीं होती, उसके आसपास उस, उस पर्टिकुलर लेंथ की आपको ये बैंडेज देखने को मिल जाएगी। तो एक तरह का पॉलीमर है, स्ट्रेचेबल पॉलीमर, आप जानते होंगे पॉलीमर्स को, ठीक है ना। तो उससे अच्छे से आपकी स्किन के साथ कॉन्टैक्ट बन जाता है उसका, राइट। और बेनिफिट्स तो आप समझ ही गए होंगे, पेशेंट को कंफर्ट बढ़ जाएगा, ठीक है, और मॉनिटरिंग अच्छे से हो पाएगी, टाइम टू टाइम आप रियल टाइम अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे, हॉस्पिटल विजिट आपको काफ़ी कम हो जाएंगे। बाकी मैंने बता ही दिया, डेटा कलेक्टेड आपको मिलता रहेगा, ठीक है, आपके स्मार्टफोन के ऊपर हो गया, एक तरह से वो सर्किट बोर्ड को पास करेगा एंड अकॉर्डिंगली वो आपके ऐप के ऊपर अकॉर्डिंगली आ जाएगा। तो इस तरह से ये चीज़ वर्क करती है। एक आपको यूपीएससी दो हज़ार बाईस का एक Homework दे रहा हूँ, इसको ट्राई करना। ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर कौन कौन सी चीज़ें बिल्ड है इनमें, फिर इनको अकॉर्डिंगली कल डिस्कस कर लेंगे। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, JIMEX दो हज़ार तेईस। JIMEX का मतलब क्या है? देखो JIMEX आया है जापान से और इंडिया से, ठीक है, जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज, इसी को बोलते हैं JIMEX। और नाम से सर क्लियर हो गया, इंडिया और जापान के बीच में एक तरह की मैरीटाइम एक्सरसाइज हो रही है, ठीक है। कहाँ पर हो रही है सर ये? विशाखापट्टनम के अंदर, ठीक है। तो इंडिया की तरफ से जो हमारी इंडियन नेवी है, ठीक है, उसकी तरफ से आपको देख रहे हो अलग अलग I N S, जैसे I N S Delhi हो गया, I N S Kamorta हो गया, I N S शक्ति, डॉर्नियर और शिप बॉर्न हेलीकॉप्टर्स हमें यहाँ पे देखने को मिले हैं, जबकि जापान की तरफ से जे एस स्माइडर यहाँ पे हमें देखने को मिल गया है। यहाँ पर JIMEX दो हज़ार तेईस में ना दो फेजेस होंगे। एक होता है आपका हार्बर फेज। हार्बर फेज का मतलब जो आपका बंदरगाह के ऊपर होगा, ठीक है, जो आपका पोर्ट वाली साइड पर जहाँ पे आप कहीं ना कहीं कार्गो डिस्चार्ज करते हो, वो वाली चीज़ हार्बर बोलते हैं उसको, जो बंदरगाह। और दूसरा हो जाएगा आपका सी के अंदर। तो ये दो तरह से इस फेज को हमें देखने को मिलेगा JIMEX दो हज़ार तेईस एक्सरसाइज। तो I hope आप इसको समझ गए होंगे कि ये जापान और इंडिया के बीच में हो रही है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे चलते हैं, that is Taipei economic and cultural centre. अब देखो ताइवान, आप सभी ने I R के अंदर ना बहुत इंपॉर्टेंट पढ़ा होगा कि ताइवान काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज के टाइम के ऊपर, ठीक है ना। आप चाइना और ताइवान का इशू जानते होंगे। तो देखो जो ताइवान है ना वो इंडिया के अंदर, बेसिकली मैं अगर आपको बात करूँ तो मुंबई के अंदर Taipei economic and cultural centre establish करने जा रहा है। तो इंडिया और ताइपे के जो ताइवान के इससे इस पे ऊपर जो रिलेशन है वो आने वाले टाइम में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इंप्रूव होंगे। अब सर इससे होगा क्या, economic and cultural centre establish कर रहे हैं तो इससे क्या होगा, कहीं ना कहीं इकोनॉमी से क्या आपको लिंक आना चाहिए, आपका बात होनी चाहिए आपकी ट्रेड की, ठीक है, आपकी इन्वेस्टमेंट की। तो डेफिनेटली इंडिया और ट्रेड ताइवान के बीच में इससे ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ेंगी। प्लस साथ ही साथ कल्चरल सेंटर भी है तो आपके पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट हो गया, आपका एजुकेशन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी। बाकी आप नोटिस करो वीज़ा सर्विस हो गया, ये सारी चीज़ें तो डेफिनेटली आएंगी ही आएंगी, इमरजेंसी असिस्टेंस हो गया, लोगों के बीच में बढ़ेगा। अब यहाँ पे आप नोटिस करो मैंने एक वर्ड यूज़ किया, ताइवान की न्यू साउथ बाउंड पॉलिसी। अब ये हो सकता है आपसे प्रीलिम्स में पूछ ले कि ये ताइवान की न्यू साउथ बाउंड पॉलिसी क्या है। देखो कुछ बात मैं अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूं, आप इंडो पैसिफिक रीजन के बारे में जानते होंगे, बिल्कुल सही बात है। तो ताइवान की ना ये एक पॉलिसी है जिसके बेसिस के ऊपर वो कोशिश कर रहा है कि इंडो पैसिफिक के जो कंट्रीज हैं अलग अलग, वहां पर हम कैसे उनके साथ अपने रिलेशनशिप्स को इम्प्रूव कर सकते हैं, उनके साथ हम बेटर कैसे इंटीग्रेट हो सकते हैं, इस पर्टिकुलर एरिया के साथ कैसे हम मिलकर डेवलप हो सकते हैं। यही है ताइवान की न्यू साउथ बाउंड पॉलिसी। तो इसमें सर कौन कौन सी कंट्रीज आ जाती हैं? देखो इसमें इंडिया आ गया, इंडो पैसिफिक के अंदर आपका ऑस्ट्रेलिया आ गया, आपका न्यूजीलैंड आ गया, और जो आसियान की दस कंट्रीज हैं वो हमें देखने को मिल जाती हैं, ठीक है ना। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है। एक मैं छोटी सी चीज़ और बताऊं, हमने आसियान वैसे तो डिस्कस किया है, आप दस कंट्रीज के बारे में तो जानते ही होंगे।
इसके अलावा ना एक नई कंट्री इसमें ऐड होने जा रही है, that is east Timor, ठीक है। तो ये बात भी आप ध्यान में रखोगे कि अब अभी तो करंटली दस ही हैं, मतलब ईस्ट तिमोर अभी नेक्स्ट कंट्रीज की बनने वाली है। काफ़ी सालों से बात हो रही थी कि इसको ऐड किया जाएगा नहीं किया जाएगा, पर अब इन्होंने डिसाइड कर लिया है कि इस आइलैंड नेशन को अपने ग्यारहवें मेंबर के ऊपर ये के तौर के ऊपर ये इसको ऐड करेंगे ईस्ट तिमोर को, ठीक है ना। तो ये new south bound policy I hope आपको ताइवान की समझ आ गई होगी। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is deep sea mining. देखो इसको समझते हैं। वैसे तो मैंने आपको ना थोड़े दिन पहले ही यू एन क्लॉज के बारे में समझाया था, आप सभी को ये याद होगा अगर आप लोग रेगुलरली फॉलो करते होंगे। मैंने बताया था कि एक आपकी होती है यहाँ पे आपकी बेस लाइन होती है, ठीक है। तो बेस लाइन के अंदर वाली साइड आपके आ जाते हैं इंटरनल वाटर्स, ठीक है ना, और यहाँ तक होता है आपका टेरिटोरियल सी। इसके बाद में अगर आप नोटिस करोगे ना तो आपको दो सौ नॉटिकल माइल्स तक आप जानते होंगे आपको एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन देखने को मिलता है, एंड फिर उसके बाद आपके हाई सीज शुरू हो जाते हैं, राइट। तो जब देखो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे Deep Sea Mining की, तो दरअसल हम बात क्या कर रहे हैं, हम ओशियन फ्लोर के ऊपर यहाँ पे माइनिंग की बात कर रहे हैं, राइट। अब ये जो ओशन फ्लोर के ऊपर कैसे माइनिंग होगी कैसे नहीं माइनिंग होगी, इसको कौन रेगुलेट करता है? इसको रेगुलेट किया जाता है आपके I S A के द्वारा, that is International Seabed Authority. ये नाम आप ध्यान में रखोगे। सर ये क्या है इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी? देखो ये एक यू एन की बॉडी है, ठीक है, जो इस चीज को रेगुलेट करती है। अब बात क्या हो रही है बेसिकली, अब आप नोटिस करो जब Deep Sea Mining की हम बात करेंगे तो ओशन फ्लोर के ऊपर हम माइनिंग कर रहे हैं। यहाँ पर से हमें जैसे फॉर एग्जांपल आप जानते होंगे पॉलीमेटेलिक निड्यूल्स के बारे में, सल्फाइड डिपॉजिट्स की आप माइनिंग कर सकते हो, आप कोबाल्ट क्रस्ट की माइनिंग कर सकते हो। अब इन सभी को हम कहीं ना कहीं माइनिंग करने की जरूरत क्यों पड़ रही है? देखो जरूरत इसलिए पड़ रही है क्योंकि यहाँ से कुछ हमें चीज़ें एक्सट्रैक्ट करेंगे, उनका हम अपनी बैटरीज के अंदर, रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी के अंदर और अलग अलग तरह की जो और डिवाइसेस हम यूज़ करते हैं उनमें यूजेज होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप जानते होंगे कोबाल्ट के बारे में, ठीक है, आप निकल के बारे में जानते होंगे, और हमने इसके अलावा in fact rare earth elements का भी डिस्कशन किया है। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हमें चाहिए, इसके बेस के ऊपर अलग अलग तरह की टेक्नोलॉजीज डेवलप करेंगे एंड उनको हम यूज़ करेंगे। तो इस वजह से बात यही हो रही है कि इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी नेगोशिएशंस कर रही है ताकि कहीं ना कहीं हम जो इंटरनेशनल सीबेड है उसको माइनिंग के लिए यूज़ कर पाएँ और ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन की तरफ हम आगे बढ़ पाएँ। तो काफ़ी सारी चीज़ें देखो, जैसे मैं आपको बता भी रहा था, ये सारी चीज़ें हमें मिलेंगी, निकल रेयर अर्थ हो गया, बाकी सारी चीज़ें हमें अकॉर्डिंगली मिलेंगी। तो एवरीडे टेक्नोलॉजी, आपके cell phones, computer, renewable energy, उनके लिए काफ़ी इनको यूज़ हम कर सकते हैं। तो ये तो हमें बात समझ आई, पर ना कई लोग ना इसका काफ़ी क्रिटिसिज्म भी कर रहे हैं। क्रिटिसिज्म क्यों सर कर रहे हैं कि Deep Sea Mining का? क्योंकि आप नोटिस करो जब Deep Sea Mining होगी तो उससे ना हमारा नीचे का जो इकोसिस्टम है वो डैमेज होगा। सर वो कैसे? अरे देखो माइनिंग कर रहे हो तो कुछ आवाज़ आएगी, मतलब नॉइस आएगी, कुछ वाइब्रेशंस आएंगी, ठीक है, कुछ लाइट पोल्यूशन भी होगा। कल को हो सकता है कुछ आपका लीकेज हो जाए उस वहां से जहां से आप माइनिंग करने की कोशिश कर रहे हो, कुछ ऑयल स्पिल्स हो सकते हैं।
है कि नहीं? कुछ और केमिकल वहाँ पे स्पिल हो सकते हैं। तो जब इस तरह की चीज़ें होंगी तो आपको नहीं लगता वहाँ का इकोसिस्टम डिस्ट्रॉय होगा? बिल्कुल सर, होगा ही होगा। और ऊपर आप सोचो, एक चीज़ और इमेजिन करो, मान लो यहाँ पर से आप माइनिंग कर रहे हो कुछ, तो यहाँ पर कुछ, यहाँ पे कुछ एरिया होगा, यहाँ पे कुछ ऑलरेडी चीज़ें सेटल्ड होगी, अलग अलग तरह की कुछ चीज़ें सेटल्ड होगी। अब जब आप Deep Sea Mining करने की कोशिश कर रहे हो तो यहाँ से बहुत सारी चीज़ें उड़ के ऊपर नहीं जाएंगी? सर बिल्कुल जाएंगी, वो सारी चीज़ें ऊपर जाएंगी। तो इसके बेसिस पे क्या होगा, ये जो ऊपर हमारा जो फिशेज वगैरह है उनको क्या नेगेटिवली इंपैक्ट नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। जो हमारी जो मरीन लाइफ है वो नेगेटिवली इंपैक्ट होगी। इसी चीज़ को क्या बोलते हैं हम, सेडिमेंट प्लूम बोलते हैं, ठीक है। मेंटल प्लूम नहीं कह रहा, सेडिमेंट प्लूम। ये सेडिमेंट्स वगैरह होंगे ना, वो अकॉर्डिंगली ऊपर जाएंगे, इसी को बोलते हैं सेडिमेंट प्लूम। तो ये सारे कंसर्न्स हैं इसके रिगार्डिंग यहाँ पे Deep Sea Mining के रिगार्डिंग। I hope आपको चीज़ें समझ आ गई होंगी। बाकी चीज़ें मैंने आपको बताई दी कि इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी इसको रेगुलेट करती है, ठीक है ना, यू एन क्लॉज के थ्रू माध्यम से। यू एन क्लॉज अभी थोड़े दिन पहले ही हमने पढ़ा था कि नाइनटीन एटी टू के अंदर इसको हमने अडॉप्ट किया था। यहाँ पर वर्ल्ड ओशन और सीज को हम कहीं ना कहीं उसके रूल्स एंड रेगुलेशन को अकॉर्डिंगली हम एस्टेब्लिश करते हैं, ठीक है ना। तो सी बेड हो गया और बाकी mineral sources common heritage of mankind तरह माने जाते हैं, ठीक है ना। और इनको इस तरह से हमें मैनेज करना है ताकि हमारे जो ह्यूमैनिटी के इंटरेस्ट हैं उनको हम प्रोटेक्ट कर पाएँ और सबके लिए अच्छे से वो बेनिफिशियल हो, ठीक है। I S C के बारे में थोड़े और इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे रखी है। यू एन की एक तरह से बॉडी है, इसके हेडक्वार्टर्स आपको किंगस्टन जमैका के अंदर देखने को मिल जाएंगे। इसकी एस्टेब्लिशमेंट नाइनटीन नाइंटी फोर के अंदर हुई थी। बेसिकली पॉइंट वही है कि माइनिंग को हम रेगुलेट करें और जो रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं उनको हम अच्छे से रेगुलेट कर पाएँ और इंश्योर करें कि जो मैरीन एनवायरनमेंट है उसको हम प्रोटेक्ट करें। तो नाइनटीन एटी टू का जो यू एन क्लॉज था उसी के अंतर्गत I S C existence में आया। तो ये सारी चीज़ें हमें इनके बारे में पता होनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के डिस्कशन के बेसिस के ऊपर मैं ये आपको चार क्वेश्चन दे रहा हूँ। इन सभी क्वेश्चंस का आंसर मुझे आप नीचे कमेंट्स में बताओगे। एक मैंने आपको वो जो ओपन वाला बताया, ओपन सोर्स वाला, उसका आंसर भी मुझे आप नीचे कमेंट्स में बताओगे। कल जो मैंने आपको Homework दिया था उसका क्विकली मैं आपको एक बार आंसर बता देता हूँ। रंपा रिबेलियन की बात करें तो क्या इसके पीछे का मेजर कारण मद्रास फॉरेस्ट एक्ट अठारह सौ बयासी ही था? ये बात यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है, कल हमने इसको पूरा समझा था। उसी तरह से H C E S household consumption expenditure survey, क्या मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स करता है? The answer is false. क्या है सर इसका आंसर फिर? एन एस ओ बताया था ना, ministry of statistic and programme implementation के अंतर्गत जो एन एस ओ देखने को मिलता है वो इसको करता है। लेप्टोस्पायरोसिस, क्या इसके रैट्स एकमात्र कॉज है? The answer is false. मैंने बताया था ना ये एक तरह की मिसकंसेप्शन थी कि शायद रैट्स ही एक तरह के सिर्फ सिंगल मोस्ट कॉज हैं, पर बाद में हमें देखा कि और भी बहुत सारे हमें इसके कॉज देखने को मिल जाते हैं। नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन, क्या इसकी नोडल मिनिस्ट्री हमारी ministry of labour and employment है? The answer is again false. कौन सी मिनिस्ट्री थी? Ministry of rural development. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सारी चीजें I hope आपको समझ आ गई होंगी। अगर आपको इस लेक्चर की पी डी एफ चाहिए, मैं दोबारा बता देता हूँ, आप P W only S official Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो और इसकी लेक्चर की एक्सेस, पी डी एफ को एक्सेस आप कर सकते हो। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.